भारत के सवाथ की एस्पिरेशन्स आज सरकारों को भी पुश्च कर रही हैं और यही एस्पिरेशन्स विकाष के कारियों में भी गती ला रही हैं और साथियों मत भुलिये कि आज आप जिस राज्य में बैठे हैं उसकी आबादी करीब करीब पचीश करोड़ है दुनिया के बड़े बड़े देशों से भी जादा सामर्द अकेले उत्तर प्रदेश में हैं पूरे भारत की तरह ही आज यूपी में एक बहुत बड़ी एस्पिरेशनल सुसाइटी आपका इंतजार कर रही है साथियों आज धारत में सोचल फिजिकल और डिजिटल इंफ्रासेक्टर पर जो काम हुआ है उसका बड़ा लाब यूपी को भी मिला है इस कारण आज यहां समाज सोचली आएंड फाइनेंसली बहुत अधिक इंक्लूजिव हो चुका है एक मार्केट के रुपे भारत अब सीमेज हो रहा है सरकारी प्रक्रियाएं भी सरल हो रही है मैं अक्सर कहता हूँ कि आज भारत आउट अप कंपल्सन नहीं बलकि आउट अप कन्विक्षान रिफर्म करता है यही कारण है कि भारत चालीस हजार से अधिक कंप्लाइंसिस को खत्म कर चुका है दर्जनों पुराने कानूनों को खत्म कर चुका है साथियों आज भारत सही माइने में स्पीड और स्केल के रास्ते पर चल पड़ा है एक बहुत बड़े वर्क की बेसिक जरूरतों को हमने पुरा कर लिया है इसलिए वो एक लेवल उपर की सोचने लगा है आगे की सोचने लगा है यही भारत पर बरोसे का सबसे बड़ा कारण है साथियों कुछ दिन पहले भारत सरकार का जो बजेट आया है उसमें भी आपको यही कमिट्मेंट साप साप दिखेगा इंफ्रास्ट्रक्टर पर रेकोर्ड खर्श आज सरकार कर रही है और हर वर्ष इसको हम बढ़ा रहे हैं इसलिए आज आपके लिए इंफ्रास्ट्रक्टर में इन्वेस्टमेंट के नए मोके मन रहे है आज आपके लिए हेल्ट, एजुकेशन, सोचल इंफ्रास्ट्रक्टर में इन्वेस्टमेंट के भी अनेक आउसर है ग्रीन ग्रोथ के जिस रास्ते पर भारत चल पड़ा है उसमें तो मैं आपको विशे दुर्प से आमंत्रिक करता हूँ इस वर्ष के बजेट में 35,000 करोड रुपिये तो हमने सिर्फ एनर्जी ट्रांजिशन के लिए रखे हैं ये दिखाता है कि हमारा इरादा क्या है Mission Green Hydrogen हमारे इसी इरादे को बुलंद करता है इस बजेट में इस से जुड़ा पूरा इको सिस्ट्रीम विक्सित करने के लिए अनेक कदम उठाए गए है Electric Mobility की Transformation के लिए एक नई Supply और Value Chain हम विक्सित कर रहे हैं साथ क्यों मुझे खुशी है कि नई Value और Supply Chain विक्सित करने के लिए यूपी आठ एक नया चेंपियन बनकर उबर रहा है परंपरा और आदूनिक का से जुड़े उद्योगों का MS MS का एक बहुती ससक्त नेटवर्क आज उत्तर प्रदेश में वाइप्रेट है यहां बदोही के कालीन और बनारसी सिल्क है बदोही कारपेट क्लस्टर और वारणसी सिल्क क्लस्टर भी और उसकी वज़े से UP भारत का टेक्स्टाइल हब है आज भारत के कूल मोबाइल मैनुफैक्टरिंग में 60% से भी ज़्यादा मोबाइल अकेले उत्तर प्रदेश में होता है मोबाइल कंपनेंट की सब से ज़्यादा मैनुफैक्टरिंग भी UP में ही होती है अब देश के दो डिफेंस कोरिडोर्स में से एक UP में बन रहा है UP डिफेंस कोरिडोर पर तेजी से काम चल रहा है आज मेडिन इन्डियाद डिफेंस इक्विमेंट की डिमांड निरंतर बढ़ रही है भारतिय सेना को भी हम अधिक से अधिक made in इन्डियाद डिफेंस सिस्टेम डिफेंस प्लेट लॉंग्स देने के लिए प्रतिवद्ध है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24